फिर दाड़ी लगाने के लिए विदेशी क्रीम मत खरीदो फिर आप कोगे दाड़ी कैसे बनाए थोड़ा दूद ले लो चहरे पे मालिश करो रेजर चलाओ बहुत चिकनी दाड़ी बनती है मैं पंद्रे साल से बनाता हूँ चार फाइदे हैं पहला दूद लगाओ तो चहरा चिकना होता है रेजर आसनी से चलता है तो बलेट जादा दिन काम करता है दूसरा फाइदा दूद लगाओ तो गंदगी निकाल देता है चहरे से गंदगी निकलेगी कील मुहासे नहीं होते तीसरा है चेहरे पे दूद लगाओ चेहरा चमकता है मुफत में स्मार्ट हो जाओगे आप सब और चौथा फाइदा कि दूद से दाड़ी बनाओ तो दूद की विक्री बढ़ेगी मुनाफ़ा किसानों को मिलेगा पैसा इस देश में रहेगा पाम-अलिव की बिक्री बढ़ेगी तो पैसा विदेश है ऐसी मेरा निवेदन है कि ये फाल्तू विदेशी शेविंग क्रीम क्यों लगाते हैं पाम-अलिव, ओल्ड, इस्पाई, सिरेस्मिक आप कहते हैं जी दाड़ी बनानी है दाड़ी बनाने के तो 20 तरीके है उनका इस्तेमाल क्यों नहीं करते हम शेविंग क्रीम लगाके दाड़ी बनाते हैं सबसे बड़ी प्राब्लम ये है कि ये आपकी स्किन लगातार हार्ड होती जाती है रफ होती जाती है और रफने से एक समय इतनी बढ़ जाती है कि दो बार तीन बार शेव करो तो भी क्लीनिंग नहीं आती क्योंकि वो शेविंग क्रीम ऐसी है उसमें केमीकल ऐसे है क्यों लगा रहे हैं बन कर दो फिर आप बोलो कि दाड़ी कैसे बनाए दूद से बनाओ थोड़ा दूद ले लो चहरे पे मालिश करो एक दम चिकना हट आ जाएगी फिर रेजर चलाओ बहुत क्लीन शेव बनती है दही ले लो दही दही को लगाओ फिर रेजर चलाओ और भी अच्छी शेव बनती है तेल ले लो तेल एक बून तेल पानी में मिलाके चहरे पे लगाओ फिर रेजर चलाओ डीप कट होता है बहुत क्लीन शेव होती है दूद से दाड़ी बनाएगा बहुत मजाएगा क्यों दूद जो है ना क्लिंजिंग एजेंट है आपको मालूम है सारे ब्यूटी पॉरलर्स में मिल्क क्लिंजिंग ही किया जाता है आप रोज दूद से दाड़ी बनाएगे सारी गंदगी निकल जाएगी चहरा चमकेगा स्मार्ट हो जाओगे आप सब फोकट में कल से ही शुरू करो मैं तो बहुत समय से करता हूँ दूद से दाड़ी बनाता हूँ आप भी करो पैसे आपके बचेंगे अल्टिमेटली देश के बचेंगे देखिए किसी भी देश की अर्थव्यवस्था में आमंदनी बढ़ानी है तो खर्चे को घटाना सबसे आसान तरीका है आप जितना खर्चा घटाएंगे आमंदनी उतनी ही बढ़ जाएगी देश की तो अपनी जिंदगी के छोटे-छोटे खर्चे घटाओ देश का बड़ा खर्चा अपने आप घट जाएगा शेविंग करीम फाल तू खर्च मत करो दूद से दाड़ी बना लो दही से बना लो और आपको तो मालूम है हम दूद से शंकर वगवान को इसनान कराते हैं तो दूद से दाड़ी क्यों नहीं बना सकते